नमस्कार साथियो आज हम बड़े रोचक विशय पर चर्चा के लिए आपके साथ हैं और विशय का सीरसक है विज्ञान सभी के लिए विज्ञान किसी एक के लिए नहीं है विज्ञान के वल विज्ञानिक के लिए नहीं है विज्ञान के वल इंजीनियर के लिए नहीं है वि विज्ञान तो सभी के जीवन से जुड़ा है और विज्ञान सभी के लिए है पहला प्रश्णी यह है कि क्या विज्ञान सभी के लिए है हाँ विज्ञान क्यों सभी के लिए है कि विज्ञान भाषा छेत्र व्यक्ति इन सीमाओं में बंधा नहीं है विज्ञान इन सीमाओं काम आती है ता छेत्र विक्ति भाषा कोई भी विज्ञान को बांध नहीं सकता है विज्ञान में होने वाली खोजें विज्ञान में किये जाने वाले अविश्कार विज्ञान में निर्मित होने वाले नवाचार ये सभी के लिए हैं किसी एक विक्ति के लिए नहीं होते हैं बिज्ञान जीवन और जीव के प्रतेक छेत्र से जुड़ा है बिज्ञान में नकिवल भौतिक वरन जैविक भी सारे पहलू सम्मिलित हैं हम धर्ती की बात करते हैं, आकास की बात करते हैं, सूर की बात करते हैं, भूमंडल की बात करते हैं धर्ती किसन रचना की बात करते हैं पहाडों की बात करते हैं नदियों की बात करते हैं बहुत तिक पक्ष हैं हम जीव जन्तूओं की बात करते हैं हम बैक्टिरिया बाइरस की बात करते हैं हम हाथी सेर जैसे जीव जन्तूओं की बात करते हैं कि बात करते हैं हम सरीशरपों की बात करते हैं सब जीव हैं हम पोधों की बात करते हैं अर्था विज्ञान में सब कुछ सम्मिलित है क्योंकि विज्ञान सब के लिए इसलिए है कि विज्ञान का उदेश हमारे जीवन को आसान बनाना है हमारे जीवन या आपके जीवन सब के जीवन को आसान बनाना ही विज्ञान का उद्देश है विज्ञान की आवशक्ता प्रतेक विक्ति के लिए है विज्ञान की आवशक्ता प्रतेक समाज के लिए है विज्ञान की आवशक्ता प्रतेक सभ्यता के लिए है क्योंकि विज्ञान रूणियों के समापन में मदद करता है वो एक कहानी है ना कि बिल्ली रास्ता काट जाती है बिल्ली कभी रास्ता नहीं काटती है विज्ञान हमें बताता है कि बिल्ली भोजन की तलास में एक जगा से दूसरी जगा जाती है एक जगा भोजन नहीं मिलता दूसरी जगा बोजन दूसरे घर में डूनती है तो सड़क तो पार करेगी वो हमारे नुकसान के लिए सड़क पार नहीं करती तो रूनियां जो हैं उनको समाप्त करके एक तर्कपूर्ण सोच विक्सित करने के लिए विज्ञान है विज्ञान तर्कपूर्ण सोच का निर्माण करता है विज्ञान दैनिक जीवन को सुलब बनाने का काम करता है खुई भी उपकरण उठा कर देख लीजिए आपके जीवन को विज्ञान ने कितना सुलब बनाया है नई नई उपकरण आपके समक्षाते हैं विज्ञान ही तो निर्मित करता है और विज्ञान आपको मुक्त चिंतन के अवसर प्रदान करता है मुक्त सोच के अवसर प्रदान करता है किसी भी rigidus, किसी भी पूर्वा पेक्षा किसी भी कही सुनी बात, किसी भी अंदिविश्वास इसको पीछे छोड़ कर तरक पूर्ण धंग से चिंतन करने के अवसर विज्ञान सब को परदान करता है सब को क्यों कि विज्ञान एक प्रगतिशील समाज के निर्माण में योगदान करता है इसलिए एक प्रगतसील समाज के निर्माण के लिए विज्ञान का होना अतियंत आवश्यक है विज्ञान सिक्षा क्या होती है विज्ञान सिक्षा का पहला मूलभूत सिद्धान्त है विज्ञान को सिखाया नहीं जाता है विज्ञान सीखा जाता है मैं प्रतेक विज्ञान के अध्यापक से ये कहता हूँ और मैं आप से भी ये निवेदन करता हूँ कि आप अपने दिमाग से ये बात निकाल दीजे अपने मस्तिस्क से ये बिचार बिदा कर दीजे कि विज्ञान को आप विद्यार्थियों को सिखा सकते हैं विज्ञान सिक्षा वह है जो विक्ति में विवेक पूर्ण सोंच विक्सित करे कारण प्रभाव सम्मंद इस्थापित होने की दिशा में आगे बढ़े वह विज्ञान सिक्षा है विज्ञान सिक्षा समस्या समाधान की योगिता विक्सित करती है विज्ञान पढ़ने वाला विद्यारती विज्ञानिक धंग से सोचता है समस्या के विशय में सोचता है समस्या के कारण सोचता है समस्या के संभावित समाधान सोचता है उन संभावित समाधानों पर काम करता है प्रयोक करता है आकड़े कठा करता है उन आकणों का विशलेशन करता है और समस्या का समाधान करता है तो विज्ञान समस्या समाधान की ओगिता विक्सित करता है साथ ही विज्ञान सिक्षा ऐसी होनी चाहिए जो सामाजिक मुद्दों का हल खोजने में मददगार हो सामाजिक मुद्दे परियावरणिय मुद्दे भी हो सकते हैं सामाजिक मुद्दे प्रदूशन के मुद्दे भी हो सकते हैं सामाजिक मुद्दे जल की कमी भी हो सकती है पेजल समंदी समस्याइं भी हो सकती है वे समाजिक मुद्दे किसी समय में फैलने वाली बीमारी भी हो सकती है वे समाजिक मुद्दे असिक्षा और कुछ कुरीतियां भी हो सकती है उन कुरीतियों, उन समस्याओं, उन परियावरणिये, विशयों का हल खोजने में यदि विज्ञान सिक्षा मददगार है, तो वह सभी के लिए मददगार है, क्योंकि उसका लाव किसी विक्ति विशेश को नहीं होता, उसका लाव किसी एक बेज्ञानी, किसी एक इंजीनियर, किसी एक चिकिसक, किसी एक क्रिसी विज्ञानी को नहीं होता, विज्ञान सिक् आपको अपनी कक्षाओं में, विज्ञान सिक्षा में, बच्चों में प्रक्रिया कौशलों के विकास पर बल देना है प्रक्रिया कौशल ही मात्वपूर्ण है वोई विशलेशन का कौशल है वोई संसलेशन का कौशल है वोई वरगी करण का कौशल है वोई अबलोकन का कौशल है क्या मूलभूत कौशल जितने भी है इन कौशलों के विकास पर आपको बल देना है विज्ञान सिक्षन पाठ्थ पस्तकों में दिये प्रशनों का उत्तर खोजना मात्र नहीं है पाट्य पुस्तक में विज्ञान का चैप्टर लिखने के बाद चार प्रशन दे दिये गए हैं और आपको उन प्रशनों का उत्तर ढूंडना नहीं ये विज्ञान के सिक्षा नहीं विज्ञान सिक्षण अवधारणाओं के स्वयम निर्माण को प्रोथसाहित करता है बच्चों को अवसर दीजिए उन्हें अनुभव करने दीजिए उन्हें अवलोकन करने दीजिए उन्हें प्रश्ण पूछने दीजिए और इन सब के माद्दम से उन्हें अपनी अवधारणाओं का विज्ञान समंदी अवधारणाओं का स्वयम निर्धारण करने दीजिए तो विज्ञान सिक्षा ऐसी होनी चाहिए जो बच्चों को अवधारणा के स्वयम निर्मान को प्रोच साहित करे विज्ञान तकनीकी और समाज में सकारात्मक समंद विक्सित करता है तो विज्ञान सिक्षा ऐसी होनी चाहिए जो समाजोप योगी तकनीकी के विकास में मदद करे और तकनीकी के सामाजिक सुईकारिता बढ़ाए यदि इन दोनों में तारत अमिता नहीं है इन दोनों में सकारात्मक समंद निर्मित नहीं होता है तो विज्ञान सिक्षा किसी काम की नहीं इसलिए विज्ञान सिक्षा सभी को दी जानी जरूरी है अच्छा आप मोबाइल फोन इस्तेमाल करते है क्या mobile phone का प्रियोग किसी विक्ति विशेश तक्सीमित है? नहीं, प्रतेग विक्ति तक्सीमित है mobile phone एक तक्नीकी है, विज्ञान के माध्यम से विक्सित हुई है, समाज के काम आ रही है television एक तक्नीकी है, विज्ञान के माध्यम से उसका अविशकार हुआ है समाज में प्रतेग विक्ति टेलिवीजन देखता है दबाएं प्रतेग विक्ति के इलाज में काम आती है सरजरी के उपकरण जिसको भी विक्ति को अवशक्ता होती है जहां भी अवशक्ता होती है वहाँ उसकी सरजरी उन उपकरणों से की जाती है रोबोट भले किसी एक इंडस्ट्री में काम आ रहा है लेकिन रोबोट उस इंडस्ट्री में जो बना रहा है वो तो सब के काम आ रहा है तो ये मालने ना कि विज्ञान केवल एक विशेश से जुड़ा है विज्ञान केवल एक विशेश के समूं से जुड़ा है विज्ञान केवल किसी देश-विशेश से जुड़ा ऐसा नहीं है तो विज्ञान सिक्षा हमें इसकाविल बनाती है हमें प्रेडित करती है कि हम समाज के प्रतेक अंग को सिक्षित करें और जब हम सिक्षित जब करते हैं कहते हैं हम उनमें वेज्ञानिक साक्षर्ता विक्सित कर रहे हैं यह वेज्ञानिक साक्षर्ता क्या है वेज्ञानिक साक्षर्ता का अर्थ है व्यक्ति में जिग्यासा का उत्पन्न होना व्यक्ति के द्वारा प्रश्न पूछना व्यक्ति के द्वारा कारणों का पता लगा का प्रयास करना वेक्ति द्वारा प्रश्णों के उत्तर खोजने का प्रयास करना और नए प्रश्णों का निर्मान करना यह वेज्ञानिक साक्षरता है अक्षरिय साक्षरता अक्षर पढ़ना सिखाती है वैज्ञानिक साक्षरता विक्ति में तर्क ओनता विक्सित करती है विक्ति में जग्यासा उत्पन करती है कोई घटना घट रही है तो क्यों घट रही है कोई नया उपकरण आया है तो इसका क्या प्रियोग है प्रशन पूछता है ये कैसे चलेगा ये क्या होगा इस उपकरण के क्या लाव है इसकी क्या हानिया है इस उपकरण की आवशक्ता क्यों पड़ी इस उपकरण के प्रियोक से क्या लाव होगा और फिर वे नए प्रशन निर्मित करता है इस उपकरण में सुधार कैसे किया जा सकता है तो विज्ञानिक साक्षरता एक विक्ति में आलोचनात्मक अवलोकन वरनन स्पस्टी करने और प्राकरते घटनाओं की भविश्यवानी जैसी छमताओं को विक्सित करती है अर्था जब विक्ति विज्ञानिक रोप से साक्षर हो जाता है तो वändern केवल अवलोकन नहीं करता है किसी वस्तु को केवल इसलिए नहीं देखता है कि वो उसके सामने है उसके समक्ष है वह उसको अलोचनातमग द्रश्टी से देखता है वहाँ उसने जो देखा है उसका वर्णन करना सीखता है वह जो वर्णन कर रहा है उस वर्णन में एस्पस्टी करन लाता है और वह वे बैज्ञानिक घटनाओं के कारणों को देख करके भविश्वानी करने की छमता विविक्सेत हो जाती है ये सब वेग्यानिक साक्षर्ता के कारण ही संभव है तो वेग्यानिक साक्षर्ता में क्या-क्या सामिल है विद्वत जनुने कहा है कि वेग्यानिक साक्षर्ता में स्थानी और रास्ट्रिय फैसलों में नहित वेग्यानिक मुद्दों की पहचान सम्मिलित है वैज्यानिक साक्षरता में वैज्यानिक तक्नीकी सूचनाओं का संग्रह और विशलेशन सम्मिलित है वैज्यानिक साक्षरता में प्रमान आधारित तर्क प्रस्तुत करने की योगिता सम्मिलित है बैग्यानिक साक्षरता में तत्थियों और तरकों के विशलेशन की योगिता सम्मिलित है और तरकों से निकले निसकर्षों के उपयोग करने की योगिता भी सम्मिलित है जब हम इस्थानियों राश्ट्री फैसलों पर नहित बैग्यानिक मुद्धों की बात करते है समाज में कोई घटना घटती है आपके आसपास कोई घटना घटती है उस घटना के विशाय में समाज के प्रवो दिजन कोई नड़ने लेते हैं क्या उस नड़ने में वेग्यानिकता है क्या उस समस्या का वेग्यानिक धंग से विशलेशन किया गया है क्या उसके कारणों की ठीक से पहचान की गई है जो विक्ति बिज्ञानिक तोर से साक्षर होता है वो यह प्रशन पूछता है और न केवल स्थानिय मुद्दों में वरन रास्ट्रिय फैंसलों में भी बिज्ञानिक साक्षर्ता उनके विशलेशन में मदद करती है सरकारें, देश के और समाज के लाव के लिए बहुत सारे मुद्दों की पहचान करती है बहुत सारे फैंसले लेती है लेकिन क्या उन फैंसलों में तर्क पूनता है विज्ञानिक साक्षरता उस विशलेशन में मदद करती है जब विज्ञानिक साक्षरता के हम बात करते हैं और कहते हैं कि विज्ञानिक और तक्नीकी सूचनाओं का संग्रह और विशलेशन हाँ जो लोग विज्ञानिक रूप से साक्षर होते हैं तेस में, समाज में, बिश्व में, अलग-अलग जगहों पर जो भी विग्यानिक घटनाय घट रही है, जो भी नई तकनीकियां विक्सित हो रही है, उनकी सुचरा एकत्र करते हैं, उनका विशलेशन करते हैं, और देखते हैं हमारे देश के लिए, हमारे विद्याले के योग विशह है नई नई तक्नीकिया निरंतर विक्सित होती है नई नई प्रियोकों से समंदित सुचनाय निरंतर आती है उनका संग्रह करना और उनका विशलेशन करना यह उन लोग की आदत होती है जिनमें बेग्यानिक साक्षरता विक्सित हो जाती है प्रमा आधारित तर करता है यह सा और सांती जो भी तथ्य उसके सामने लाए जाते हैं यह जो कोई भी विख्ति कर सकता है यह केवल विज्यान का विध्यार्थी करेगा ऐसा नहीं है ये किवल विज्ञानिक करेगा ऐसा नहीं है ये सब को ही कर सकता है इसलिए कहते हैं विज्ञान तो सब के लिए है और फिर तरकों से जो निसकर्ष निकलते हैं उन निसकर्षों का उपियोग कर सकता है विज्ञानिक साक्षरता के कुछ मूल घटक है जिन पर चर्चा करनी आवश्यक हो जाती है पहला घटक है मूल अवधारना और नियम आधारित ग्यान का आधार निर्मित करना अर्था यदि हमें बच्चों में, समाज के लोगों में विज्ञानिक साक्षरता विक्सित करनी है तो हमें लोगों में ऐसे ग्यान का आधार निर्मित करना होगा जिस ग्यान के आधार में कोई मूल आवधारना या नियम है साथ ही हमें विज्ञान, तक्नीकी और समाज तीनों के बीच के सह संबंद को विक्सित करना होगा विज्ञान के अनुप्रियोग तक्नीकी है और तक्नीकियां किसके लिए विक्षित होती है समाज के लाव के लिए विक्षित होती है समाज को मदद करने के लिए विक्षित होती है हमें ये भी चर्चा करनी होगी ये भी गुण लोगों में विक्षित करना होगा कि मानव उद्यम के रूप में विज्ञान की छमताएं और सीमाएं क्या है विज्ञान कहां तक जा सकता है कई वार इस प्रकार के तर्क होते है कि विज्ञान की दरस्टी में वो ठीक हो सकता है समाज की दरस्टी में वो ठीक है क्या कि विज्ञान अपनी सीमाएं तो नहीं पार कर रहा तो विज्ञान के अपनी क्षमताएं और सीमाएं होती है मानव उद्यम के रूप में उन पर चर्चा होनी चाहिए वेज्ञानिक साक्षरता के मूल घटकों में सबसे महत्पूर है समस्य समाधान कौशल और प्रक्रियाओं का विकास प्रतेक मानव में हमें वे कौशल और वे प्रक्रियाओं विक्सित करनी चाहिए जिससे वो समस्य समाधान के योगे बन सके साथ ही विज्ञानिक प्रकाशनों को पढ़ने और व्यक्त करने की छमता का निर्मान यह भी एक महत्वपूर्ण विज्ञानिक साक्षर्ता का घटक है क्योंकि सामाने समाचार पत्र में छपी घटना और विज्ञान की पत्र पत्रिका में छपी घटना दोनों की भाषा में बिन्नता होती है और विज्ञान के लिए किसी चीज़ को व्यक्त करना और सामानने बोलचाल की भाषा में किसी चीज़ को व्यक्त करना उन दोनों में भी विन्नता होती है तो ऐसे में विज्ञानिक प्रकाशनों को कैसे पढ़ा जाए कैसे उनमें अपनी विचारों को व्यक्त किया जाए इन छमताओं का निर्माण वैज्ञानिक साक्षरता के कारण ही होता है जैसे इसका मैं एक उधारान लेता हूँ आपके घर में कभी कोई विमार पड़े आप कोई दबा लेकर आए दबा के सीरप के डिब्बे के अंदर एक दबा के बारे में बिवरण पत्रक निकलता है क्या उस बिवरण पत्रक की भाषा सामान जनकी समझने के योगे होती है या केवल फार्मेसी वाला ही उसको समझ सकता है वह एक बेग्यानिक प्रकाशन है विज्ञान की पत्र पत्रिकाओं में छपे लेक बे विज्ञानिक प्रकाशन है और साथ ही विज्ञानिक साक्षर्था जैसा कि मैंने पहले भी कहा है कि प्रमाणों के आधार पर तर्कों के मुल्यांकन और निशकर्स की योगिता विक्सित करती है विज्ञान को जन सामाने तक पहुचाने के लिए बहुत सारे प्रियास इस देश में किये जाते रहे हैं सरकार के दवारा भी और गर सरकारी च्छित्रों के दवारा भी मैं ऐसे कुछ प्रियासों की बात करता हूँ भारत सरकार की एक बड़ी महत्वा कांख्शी योजना है जिसको हम इंस्पायर योजना कहते हैं इंस्पायर योजना ये इंस्पायर योजना में बच्चों की छटवी कक्षा में पहचान कर ली जाती है ऐसे बच्चों की पहचान जो विज्ञान के छित्र में बिसिस्ट प्रतिभा रखते हैं और फिर उन बच्चों की प्रतिभा को और पोशित करने के लिए उनकी स्रजनात्मक्ता और नवाचानों को प्रोचसान देने के लिए उनको निरंतर प्रोटसान दिया जाता है और ये योजना ऐसे विद्यार्थियों को कक्छा छे से प्रारम करके इस नातकोतर तक बच्चों को पोशित करती है बड़ी अच्छी योजना है ये तो हुई उन बच्चों से सम्मंदित योजना जिनका विज्ञान में विशेष रुची है विशेष प्रतिभा है जन सामान तक विज्ञान को पहुँचाना इसके लिए सरकार की एक संस्था है जिसका नाम विज्ञान प्रसार है विज्ञान प्रसार कटपुतलियों के माद्यम से नुकर नाटकों के माध्यम से पत्र पत्रिकाएं निकाल कर रेडियो पे कारिक्रमों के माध्यम से टेली बीजन पर कारिक्रमों के माध्यम से विग्यान के सामानने अनुप्रियोगों को जन सामानने तक पहुचाने का प्रियास करती है उसका नाम विज्ञान प्रसार है साथ ही एक और संस्था है जिसको रास्ट्रिय बाल विज्ञान कॉंग्रेस कहते हैं ध्यान दीजिए का ये रास्ट्रिय बाल विज्ञान कॉंग्रेस है ये रास्ट्रिय बिद्यार्थी विज्ञान कॉंग्रेस नहीं है अर्थात ये NCSC जो संस्था है या किसी भी बच्चे की प्रतिवा को पहरचान कर उसको प्रोथसाहित करती है अगर कोई बच्चा ऐसा है जिसमें कोई विज्ञान से समंदित बिसेश प्रतिवा है बले ही बच्चा विद्ध्याले में नहीं है वैसे तो अब सिक्षा का अधिकार अधिनियम लागू होने के बाद हम यह अपेक्षा नहीं कर सकते कि कोई बच्चा विद्ध्याले में नहीं होगा लेकिन फिर भी भले ही कोई बच्चा किसी विद्ध्याले में ना हो, फिर भी यह दिए उस बच्चे में प्रतिवा है, तो उस प्रतिवा को पहचान करके NCSC इसको आगे बढ़ाती है, तो चाहे इंस्पार योजना हो, चाहे विज्ञान प्रसार के कारे हो, चाहे NCSC हो, इन में महराश्र में मराथी विज्ञान परिशद है, केरल में केरल सास्त्र साहित्य परिशद है, गुजरात में विक्रम सारा भाई कम्यूटी सेंटर है, इस प्रकार के बहुत सारी संस्थाएं, ये तो कुछ होदारण है, विविन राज्यों में अपने कारिकरम चला रहे हैं ये नाकेवल विज्ञान विशय में पढ़ने वाले विद्यार्थियों को मदद करते हैं बलकि इसके साथ साथ जन सामाने को भी विज्ञान के करीब लाते हैं और भी बहुत सारे प्रियोग खासतोर पर विज्ञान के सिक्षकों को प्रसिक्षित करने के लिए भी बहुत सारे निजी प्रियास हुए हैं जैसे होसंगाबाद प्रियोजना थी और एक कुपपा मांधर प्रदेश में अगस्ते फाउंडेशन द्वारा एक प्रियोग किया जा रहा है जिसमें विज्ञान के अध्यापकों को प्रसिक्षित करते हैं और विज्ञान के विद्या कि दिशा में आगे बढ़ते हैं क्योंकि मैंने सुत्र के प्रारम में आपसे कहा विज्ञान केवल किसी एक विशे से बंधा नहीं है विज्ञान एक देश से बंधा नहीं है विज्ञान एक भाशा से बंधा नहीं है विज्ञान किसी एक व्यवसाय से बंधा नहीं है ऐसा कौन सा व्यवसाय है जिसमें विग्यान नहीं है चिकित्सा में विग्यान है इंजिनरिंग में विग्यान है क्रशी में विग्यान है सिलाई कड़ाई में विग्यान है कंप्यूटर में विग्यान है सफाई में विग्यान है हर जगा विग्यान है तो विज्ञान तो हम सब के जीवन से जुड़ा है विज्ञान हम सब के लिए है मुझे आसा है कि मेरी आज की ये चर्चा आपको सब के लिए विज्ञान इस विशे को समझने में मदद करेगी और आप अपने विद्यार्थियों की साहता से न केवल विद्यार्थियों में ब बहुत बहुत आभारी हों आप सभी का बहुत बहुत धन्यवारा